हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं फिंगर्स का झुकाव यहां पर हल्का सा शनि फिंगर की तरफ हुआ नजर आ रहा है। आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर, यह शनि फिंगर है और बाकी की फिंगर्स इस तरह से हल्का सा शनि फिंगर की तरफ झुकती हुई नजर आ रही हैं। इस तरह से सभी फिंगर्स का झुकाव जब अंदर की तरफ हो रहा हो तो ऐसे नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रह सकती है। लेकिन ओवरऑल यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है शनि फिंगर, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफी मेहनती नेचर के होते हैं, डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले होते हैं और इसी वजह से लाइफ में अच्छी तरक्की कर पाने में भी कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की, तो सूर्य फिंगर यहाँ पर लेंथ में काफी अच्छी नजर आ रही है। अगर आप इसको इंडेक्स फिंगर के साथ कंपेयर करते हैं तो सूर्य फिंगर की लंबाई यहाँ पर ज्यादा है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहने वाली हैं। ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर ज्यादा लंबाई में हो, थोड़े से एडवेंचरस नेचर के होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं, लाइफ में रिस्क लेने की इनकी रुचि ज्यादा रहती है और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले बैठते हैं, जैसे अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों। शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीजों में इनकी रुचि अधिक रह सकती है। ओवरऑल सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को क्रिएटिव बनाता है। यह फिंगर ज्यादा लेंथ में होती है तो ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटी का लेवल तो अच्छा होता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का सोशल सर्कल भी काफी अच्छा रहता है। शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी और जो इनकी गुरु फिंगर है हल्का सा झुकाव शो कर रही है, तो स्पिरिचुअलिटी की तरफ ज्यादा ध्यान रहता है ऐसे व्यक्ति का। धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं ऐसे लोग जिनकी बृहस्पति फिंगर का झुकाव शनि की तरफ हो रहा हो, थोड़ी सी वैराग्य की भावना इनके भीतर रहती है, लेकिन नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहेगी और काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहने वाली हैं, क्योंकि इनकी जो बृहस्पति फिंगर है बेशक हल्का सा झुकाव लिए है, लेकिन यह फिंगर थिकनेस में काफी अच्छी है और लेंथ वाइज भी यह फिंगर मीडियम लेंथ में नजर आ रही है। चलिए आगे देखते हैं इनकी सबसे छोटी फिंगर को। यह फिंगर मरकरी फिंगर कहलाती है। यहाँ पर यह फिंगर लंबाई में बहुत ज्यादा कम नहीं है, लेकिन लो सेट है। लो सेट होने की वजह से यह फिंगर सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंस तक नहीं पहुँच पा रही। इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को शर्मीले स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति की नेचर शाई रहेगी, बहुत जल्दी ओपन अप नहीं हो पाते ऐसे व्यक्ति। और ओवरऑल अगर देखें तो कम्युनिकेशन स्किल्स में दिक्कत नहीं रहेगी, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहने वाले और बिजनेस एक्यूमेन भी ऐसे नेटिव का अच्छा रहता है। फिंगर्स में बिल्कुल भी गैप्स नहीं है। इन एरियाज में अगर आप देखोगे तो फिंगर्स आप, आपस में सटी हुई नजर आएँगी। इस तरह से फिंगर्स का आपस में सटा हुआ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति धन को अकोमुलेट करने में भी कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी सभी रेखाओं को और इनके सभी माउंट्स को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट, यह वाला जो माउंट रहता है इसको हम सूर्य माउंट कहते हैं, और इनका शनि माउंट, इन दोनों माउंट्स को बहुत अच्छी स्पेस मिल पा रही है। मरकरी माउंट यहाँ से आपको लो सेट होता नजर आएगा और इवन इनका बृहस्पति माउंट भी आपको हल्का सा लो सेट होता हुआ नजर आएगा। बृहस्पति माउंट यहाँ पर बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, हल्का सा लो सेट है और बृहस्पति माउंट का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को फैमिली से दूर रहना पड़ सकता है। ये माउंट अगर लो सेट हो, इस माउंट को कम स्पेस मिल पा रही हो, तो ऐसे व्यक्ति को हायर एजुकेशन में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार विदेश चले जाते हैं या अपनी स्टडीज के सिलसिले में या जॉब के सिलसिले में घर से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर रहने लगते हैं। इस चीज की संभावनाएँ भी इस माउंट का दबना शो करता है। शनि माउंट की अगर हम बात करते हैं तो आप देखोगे शनि माउंट बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, काफी अच्छी स्पेस इस माउंट को मिल पा रही है, लेकिन इस माउंट का फ्लैट होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव को लाइफ में काफी स्ट्रगल और मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर भाग्य रेखा, जिसको हम फेट लाइन भी कहते हैं, बहुत ज्यादा डीप कट और स्ट्रांग नहीं है। भाग्य रेखा के नाम पर आपको यहाँ पर एक लाइन नजर आएगी कुछ इस तरह की, और यहाँ पर एक ब्रांच नजर आ रही होगी। इस तरह की ब्रांच जब स्ट्रांग हो जाती है माइंड लाइन के ऊपर तो यह 36 की एज के बाद नेटिव को काफी लाभ देती है। 36 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति काफी धनवान हो जाते हैं और काफी अच्छा धन अपने पास रख पाते हैं। लेकिन उससे पहले अगर यह रेखा वीक हो तो यंग एज में काफी स्ट्रगल भी ऐसे नेटिव को करनी पड़ती है। यहाँ पर आपको नजर आएगी यह रेखा यहाँ पर चलती हुई नजर आ रही है और इवन यहाँ पर भाग्य रेखा की दो ब्रांचेस आपको नजर आएंगी। यहाँ पर एक यह रेखा है जो थोड़ी सी ओवरलैप्ड है और यहाँ से भी एक रेखा ऊपर की तरफ बढ़ रही है। तो यहाँ पर सपोर्ट रहेगी फैमिली की तरफ से भी और बाहरी सपोर्ट भी इस तरह की रेखा से होती है, लेकिन आगे इस रेखा का वीक होना लाइफ में अप्स एंड डाउन्स को भी लेकर आएगा और 36 की एज के बाद ही अच्छी तरक्की ये अपनी लाइफ में देख पाएंगे। अब बात करते हैं इनकी, इनके सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट का जो एरिया है यहाँ पर आप देख पाओगे बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है और सूर्य रेखा का अभाव यहाँ पर नजर आ रहा है। लंबी सूर्य रेखा यहाँ पर नहीं है। सूर्य रेखा आपको बताना चाहूंगा किस तरह से होती है। जैसे यह एक बारीक लाइन आपको नीचे से ऊपर की तरफ चलती नजर आ रही है, इसको बुध की रेखा कहते हैं। इसी तरह से अगर ऐसी ही कोई रेखा यहाँ से सूर्य पर्वत की तरफ चल पड़े, इसको सूर्य रेखा कहा जाता है। और जिनके हाथ में ऐसी सूर्य रेखा होती है, ऐसे व्यक्ति बहुत अच्छा नेम एंड फेम पा लेते हैं। तो यहाँ पर यश और नेम एंड फेम की थोड़ी कमी रहती नजर आ रही है क्योंकि सूर्य रेखा का अभाव यहाँ पर नजर आ रहा है और सूर्य माउंट के ऊपर एक रेखा पर आइलैंड का साइन बनता हुआ भी नजर आ रहा है। इस तरह का यह चिन्ह इस एरिया में बनता हुआ जो कई बार नेटिव को डी फेम भी दिलवा सकता है। तो इसलिए यहाँ पर सूर्य कमजोर इनके हाथ में नजर आ रहा है। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी माउंट यहाँ पर हल्का सा लो सेट जरूर है, लेकिन बहुत ही लंबी और अच्छी मरकरी रेखा हाथ में मौजूद है और ये माउंट हल्का सा उभरा हुआ भी नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा हो जाता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस के जरिए भी धन कमा पाने में सक्षम रहते हैं। आप देख सकते हैं इनके हाथ में जो मरकरी लाइन है काफी अच्छी है, स्ट्रांग है। इस तरह की रेखा का होना नेटिव को बहुत लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में बिजनेस के जरिए काफी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा इनकी हार्ट की लाइन के बारे में। तो आप देख सकते हैं यह जो रेखा है हार्ट की लाइन कहलाती है और हल्का स्ट्रेट और यहाँ पर बृहस्पति माउंट तक पहुंचती हुई यह रेखा, इस तरह की रेखा अगर बृहस्पति माउंट तक पहुंच जाए तो ऐसे नेटिव लॉयल होते हैं, ऑनेस्ट होते हैं और दिल से धार्मिक होते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में हार्ट की लाइन यानी कि हृदय रेखा सीधा बृहस्पति माउंट को टच कर ले, तो ये एक बहुत अच्छा संकेत माना जाता है। थोड़ी सी स्ट्रेट लाइन है जिस वजह से आ, काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहेगी, थोड़ी सी मटीरियलिस्टिक अप्रोच रह सकती है और ओवरऑल हार्ट की लाइन में यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही है। कुछ हल्की सी रेखाएं इस एरिया में आकर नीचे की तरफ चलती हुई, इनकी वजह से लेटर एज में चलकर थोड़ी बहुत दिक्कतें, ब्लड प्रेशर संबंधी दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन ओवरऑल यंग एज में यहाँ पर कोई भी दिक्कत इनकी हार्ट की लाइन नहीं दर्शा रही। माइंड लाइन की अगर बात करें तो बहुत अच्छी माइंड लाइन इनके हाथ में नजर आ रही है। बहुत ही डीप कट और अच्छी लंबाई में इनकी मस्तिष्क रेखा का होना यह दर्शाता है कि ऐसे नेटिव का माइंड बहुत अच्छा रहेगा, मेमोरी अच्छी रहती है, माइंड शार्प होता है और ओवरऑल इस लाइन का अच्छा होना सबसे जरूरी है क्योंकि जो भी हम काम लाइफ में करते हैं उसमें माइंड का शार्प होना सबसे ज़रूरी है। तो यहाँ पर दो रेखाएँ आपको स्ट्रांग नजर आएँगी, एक तो इनकी माइंड की लाइन, दूसरी इनकी बिज़नेस लाइन जिसको हम बुध की रेखा भी कहते हैं। ये दोनों रेखाएँ अगर स्ट्रांग हो तो ऐसे नेटिव काफी तरक्की लाइफ में कर पाते हैं। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी जो लाइफ लाइन है आ, काफी अच्छी लेंथ में है। यहाँ से शुरू होती हुई लाइफ की लाइन लगभग इस एरिया तक पहुँचती हुई। एक लंबी लाइफ लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लगभग 75 के आसपास, 75 से लेकर 80 के बीच में रहने की संभावनाएँ रहेंगी। इस रेखा से एक ब्रांच का इस तरह से बाहर की तरफ चंद्र की तरफ निकलना लंबी दूरी की यात्राओं को भी दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में फॉरेन ट्रैवल कर सकते हैं, लंबी दूरी की यात्राएँ काफी रहती हैं। और ओवरऑल अगर देखा जाए इनकी लाइफ की लाइन स्ट्रांग है, बहुत ज्यादा वीकनेस यहाँ पर नजर नहीं आ रही। लेकिन इस एरिया में शुरुआती दौर में आप देख सकते हैं थोड़ी सी वीकनेस इनकी लाइफ लाइन और माइंड लाइन में नजर आ रही है, जो बचपन में इन्हें थोड़ी दिक्कतें हाँ यहाँ पर हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स को दर्शाती है। लेकिन ओवरऑल आगे की लाइफ यहाँ से अगर आप इस रेखा को देखोगे तो बहुत अच्छी और स्ट्रांग लाइन है और कोई भी मेजर प्रॉब्लम आगे यहाँ पर होती हुई नजर नहीं आ रही। अब बात करते हैं इनके वीनस माउंट और चंद्र माउंट की। आप देखोगे यह जो एरिया है शुक्र का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ वीनस माउंट नेटिव को लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएँ, लग्जरीज प्रोवाइड करता है। इस माउंट का प्रोमिनेंट होना मैरिड लाइफ के लिए भी अच्छा माना जाता है। कुछ हल्की वरी लाइंस जरूर मौजूद हैं, लेकिन बहुत ज्यादा प्रभावशाली नहीं है। माइनर इंस्टेबिलिटी मैरिड लाइफ में ये रेखाएँ दे देती हैं, लेकिन अगर यहाँ पर बहुत ज्यादा रेखाएँ हो या डीप कट लाइंस हो तब दिक्कतें स्ट्रांग होती हैं, दिक्कतें ज्यादा होती हैं। तो ओवरऑल ये काफी अच्छा वीनस माउंट इनका नजर आ रहा है। और अगर हम इनके हाथ में बनने वाली मंगल की रेखा की बात करें तो आप देखोगे यहाँ पर एक अच्छी मंगल की रेखा भी नजर आ रही है। मंगल का यहाँ पर होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव प्रॉपर्टी के मामले में काफी लकी रहते हैं और लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी अपनी लाइफ में जरूर बना लेते हैं। बात करते हैं इनके चंद्र माउंट की, तो आप देखोगे यहाँ पर इनके हाथ में जो चंद्र माउंट है प्रोमिनेंट है, उभरा हुआ है और चंद्र माउंट से ही ऐसी रेखाएँ उठकर ऊपर की तरफ भी चल रही हैं और एक रेखा यह जो नीचे से ऊपर की तरफ चल रही है। इस तरह की रेखाओं का इस चंद्र माउंट के ऊपर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लाइफ में लंबी दूरी की यात्राएँ करने का मौका जरूर मिलेगा, फॉरेन ट्रैवल्स करने का मौका भी ऐसे व्यक्ति को लाइफ में जरूर मिलता है। और यहाँ पर आपको एक फिश जैसा सिंबल भी बनता हुआ नजर आएगा। यह जो रेखा है बेशक थोड़ी थोड़ी ब्रोकन रेखाएँ हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर कुछ हल्की रेखाओं से इस तरह से एक फिश जैसी आकृति आपको बनती नजर आएगी। इस तरह की आकृति का यहाँ पर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को लाइफ में अचानक धन लाभ होने की संभावनाएँ रहती हैं। इस तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति को इनहेरिटेंस में पैसा मिलना, इस इनहेरिटेंस में ज़मीन जायदाद मिलने की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं और इंश्योरेंस का पैसा भी ऐसे व्यक्ति को खूब मिल सकता है। दोस्तों, यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।